Hello everyone, welcome back to my channel FOSTERACADEMY and I hope you all are well and healthy. और देखिए आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपसे क्या बात करने वाली हूँ, आपका जो यूपी टेट का एग्ज़ाम है पेपर टू SST, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका उद्यान विज्ञान एवं फल संरक्षण। ठीक है, तो ये जो हमारा पार्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कम से कम 5 से 7 क्वेश्चन यहाँ से हमेशा आते ही हैं। तो मैंने ये सारा जो आपका जो ये जितना भी कंटेंट है इस सब की वीडियोस बना दी है, तो आप Playlist में जा सकते हैं उद्यान विज्ञान एवं फल संरक्षण में और वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हैं और अपने ये नंबर पक्के कर सकते हैं। ठीक है, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, सारा का सारा इसी पर बेस्ड है। ठीक है, तो वहाँ जाइए और वीडियो को बहुत अच्छे से देखिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं हम वीडियो। अगर आपको चैनल सही लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक भी कर लीजिए, शेयर भी कीजिए। ठीक है, बहुत मेहनत लगी है इसे बनाने में। तो चलिए आज शुरू करते हैं अपना टॉपिक। तो यहाँ पर हम टॉपिक वाइज अपना ये जो पार्ट है शुरू करते हैं और पहला हमारा जो टॉपिक है इस पार्ट का वो है मृदा। ठीक है, मृदा यानी मिट्टी। तो देखिए 5 से 7 क्वेश्चन आपके बहुत इजीली यहाँ पर तैयार हो सकते हैं और आप इनमें से भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आएंगे इस पार्ट के, अगर आपने वीडियोस अच्छे से देखी तो। ठीक है, ये है फर्स्ट पार्ट और इसके बाद आ, हो सकता है कि सेकंड थर्ड पार्ट भी आए। ठीक है, मतलब मैं पूरा आपको कवर करा दूंगी क्योंकि वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगी, इसलिए इसको पार्ट में मैं डिवाइड करूंगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई अगर यूपी टेट की तैयारी करनी है अच्छे से तो। ठीक है, तो मृदा जो है ये टॉपिक हम देखेंगे, कुछ भी एक्सेस नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, जो भी यूपी टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी चीज़ें हैं वही अच्छे से discuss करेंगे। तो मृदा की परिभाषा सबसे पहले, उसके घटक, उसका वर्गीकरण किस आधार पर, कणों के और कृषि के दृष्टिकोण से। उसके अलावा गुण दोष देखेंगे अलग अलग तरीके की मृदा के, अच्छी मृदा के गुण क्या होते हैं और यूपी की यानी उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख मृदा है उनके टाइप यहाँ पर हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। मृदा जो है वो क्या है, पृथ्वी के सबसे ऊपरी भाग की देन है और इसी भाग पर, इसी मृदा में हरियाली हम अपने आसपास देख पाते हैं। अगर मिट्टी नहीं होगी तो पेड़ पौधे भी नहीं उग सकेंगे। अब देखिए क्वेश्चंस जो आते हैं मेनली वो राइटर्स से पूछ लिए जाते हैं कि ये बात किसने कही है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं कुछ नेम आपको बता रही हूँ। विद्वान पैलिशी, ये क्वेश्चन आया हुआ है पहले। ठीक है, विद्वान पैलिशी ने बहुत महत्वपूर्ण बात बताई कि जब गोबर खेत में मिलाया जाता है तो कुछ चीज़ें खेत में पुनः मिल जाती हैं जो उसमें से निकाल दी गई थी। फिर दूसरा यहाँ पर ये पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरा है वान हेमोंट, वान हेमोंट। ठीक है, इन्होंने क्या कहा कि पानी को पौधों का मुख्य प्राण बताया उन्होंने। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, ये भी आपको अच्छे से स्टेटमेंट याद रखनी है। मुख्य प्राण यानी मुख्य भोजन बताया गया है। पानी जितना अधिक मटमैला होगा पौधे की वृद्धि उतनी ही अच्छी और अधिक होगी, जिससे हमें यह ज्ञात होता है कि पौधों को पानी के अतिरिक्त अन्य वस्तुओं की भी आवश्यकता होती है, जो कि किससे मिलती है, मृदा से मिलती है। तो ये दोनों आपको नेम याद रखने हैं और अगर पूछ लिया जाए आपसे तो बिल्कुल भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आना है। ठीक है, तो चलिए मृदा की परिभाषा देख लेते हैं कि मेरी मृदा होती क्या है। तो मृदा जो है वो पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग है, जो कि चट्टानों एवं खनिजों के टूटने से और उनके एक जगह से दूसरी जगह पर एक स्थानांतरित होने से, जाने से और वहाँ जाकर एकत्रित होने से बनता है। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि जो मृदा है उसमें कार्बनिक पदार्थ पाया जाता है, ठीक है, और जिस पर पेड़ पौधे एवं वनस्पतियाँ उगती है। मृदा के बनने के बारे में अगर बात करें तो इसकी एज डिफाइन करती है, ठीक है, मैटर करती है। तो मृदा को बनने के लिए, मिट्टी को बनने के लिए 200 साल से हज़ारों साल तक का टाइम भी लग सकता है। तो मृदा बनने की जो क्रिया है वो निरंतर चलती रहती है, कॉन्टिन्यूस है एकदम। फिर हम यहाँ पर बात करते हैं कि सामान्य रूप से पृथ्वी के सबसे ऊपरी भाग को क्या बोलते हैं, मृदा। और मृदा पौधों के उगने और वृद्धि करने का एक माध्यम है। जैविक पदार्थ के साथ मृदा चट्टानों और खनिजों का एक मिश्रण है। ठीक है, सेकंड टॉपिक देखते हैं इसका, <clears throat> मृदा के घटक, कि मृदा के जो घटक हैं वो कौन-कौन से हैं। मृदा में पाए जाने वाले विभिन्न पदार्थों को ही हम क्या बोलते हैं, मृदा के घटक या फिर अवयव, अवयव कहते हैं। अब हम कहते हैं कि ये चार प्रकार के घटक पाए जाते हैं। ठीक है, देखिए कौन-कौन से हैं। मृदा चट्टानों एवं खनिजों के टूटने के कारण उनके बड़े, छोटे या फिर महीन कणों से बनती है। यानी जब मृदा मिट्टी जो होती है वो टूटती है, खनिज और चट्टान जब टूटते हैं तो उनके कुछ छोटे कण बनते हैं, कुछ बड़े कण बनते हैं और फिर वो एक जगह पर इकट्ठे हो जाते हैं। तो पहले हम देखते हैं कणों के आधार पर मृदा का वर्गीकरण। ठीक है, इससे पहले हम इस पिक्चर में कुछ देख लेते हैं। मात्रा में पाए जाते हैं जो मृदा, मृदा का मेन जो डायग्राम है वो देख लेते हैं। मृदा ठोस और रंध्रावकाश 50% 50%। इसमें देखिए मृदा खनिज, जैविक पदार्थ, मृदा में खनिज कितने हैं 45%, फिर जैविक पदार्थ 5%, मृदा में जल 25% और वायु 25%। इसके बाद हम यहाँ पर देख लेते हैं कणों के आधार पर मृदा का वर्गीकरण। तो मृदा को जब हम वर्गीकृत करते हैं, वर्गीकरण करते हैं, तो हमें जानना जरूरी होता है कि मृदा का कण क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो मृदा चट्टानों और खनिजों के टूटने और एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने से बनती है। चट्टानों और खनिजों के टूटने से मोटी एवं महीन बालू भी बनती है, ये आपको ध्यान रखना है। चट्टानों एवं खनिजों के टूटने से मोटी एवं महीन बालू बनती है। घर, खेत, नदी के किनारे जो बालू देखते हैं हम, हम उसी की बात कर रहे हैं। बालू जब हवा और पानी की रगड़ से महीन हो जाती है तब उसको क्या कहा जाता है, सिल्ट या फिर गाद। ठीक है, बालू जब हवा और पानी की रगड़ से महीन हो जाती है तो उसको सिल्ट या फिर गाद कहा जाता है। फिर दूसरी बात है, नालों या नहरों की सफाई में जो पदार्थ नीचे तलहटी में निकलता है उसको हम क्या बोलते हैं? सिल्ट। ठीक है, सिल्ट के जो कण हैं वो टूट कर जब बारीक हो जाते हैं और बारीक हो जाते हैं तो उसको क्या कहते हैं हम? मृत्तिका या फिर क्ले। ठीक है, चिकनी मिट्टी मृत्तिका की अधिकता के कारण बनती है, जिसे धनखर मिट्टी भी कहते हैं, क्योंकि उसमें धान की जो फसल है वो बहुत अच्छी होती है। मृदा कणों का आकार नीचे तालिका में दिखाया गया है और यहाँ से क्वेश्चन पूछा भी गया था, तो इसको ध्यान से आपको देखना है। स्क्रीनशॉट कर सकते हैं या फिर राइट डाउन भी इसको कर सकते हैं। पहला है मृदा वर्गीकरण और दूसरा है आकार इसका। तो चार प्रकार से इसको डिवाइड किया है हमने कणों के आधार पर, मोटी बालू, महीन बालू, सिल्ट और मृत्तिका यानी क्ले। तो मोटी बालू में 2.0 से लेकर 0.2 तक होता है, ठीक है, कण जो है। फिर है महीन बालू जो है वो 0.2 से लेकर 0.02 तक। फिर सिल्ट है, सिल्ट में 0.00, 0.02 से लेकर 0.002, उसके बाद मृत्तिका यानी क्ले में 0.002 से कम होता है। ठीक है, चलिए मृदा के जो कण हैं वो हमें पता चल चुके हैं कौन कौन से हैं, बालू, सिल्ट और मृत्तिका। तो इन्हीं के अनुपात के आधार पर हमने मिट्टी का नामकरण कर दिया है, उनको अलग अलग तरीके से नाम दिया है, जिसे कि कणाकार गठन कहते हैं। इस प्रकार कणों की सहभागिता के कारण मृदा के आधार पर अपने मृदा को निम्नलिखित भागों में बांटा है। पहला है बलुई मिट्टी, ठीक है, पहला है बलुई मिट्टी। ये जो टेबल देख रहे हैं आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप या फिर इसको राइट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, अगर पूछ लिया जाए आपसे एग्जाम में कि जो दोमट मिट्टी है उसमें बालू का परसेंट क्या है, सिल्ट का परसेंट क्या है और मृत्तिका का परसेंट क्या है, तो ये स्ट्रेट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसको आप देख लीजिए, अच्छे से याद करके जाना है, ठीक है ना। तो फर्स्ट आपका आता है बलुई मिट्टी। तो ये जो मिट्टी है इसमें बालू की, जैसे कि इसका नाम ही बता रहा है बलुई मिट्टी, तो इस मिट्टी में बालू की जो है अधिकता होती है, यानी अधिक मात्रा होती है, इसलिए इसको बलुई मिट्टी हम बोलते हैं। इसमें बालू की मात्रा 80 से 100 प्रतिशत तक है और ये मोस्टली कहाँ पर है, नदियों के किनारे ये ज़्यादा पाई जाती है। इसके जो कण हैं वो मोटे, खुरदुरे और भारी होते हैं और इसी वजह से वर्षा या सिंचाई जल तुरंत नीचे चला जाता है, जिससे मृदा में पाए जाने वाले जो पौधे हैं वो उनके लिए काफ़ी आवश्यक पोषक तत्व नीचे ले जाता है अपने साथ या नीचे चले जाते हैं। इस प्रकार की मृदा में कार्बनिक पदार्थ एवं पोषक तत्वों की कमी होती है, ये ध्यान रखना है आपको। बलुई मिट्टी कैसी होती है टेक्सचर में अगर देखें तो मुलायम एवं भुरभुरी होती है, जिसके कारण इस मिट्टी में जुताई, गुड़ाई और निराई आदि आसानी से हो जाती है काफ़ी। तो पानी ना रुकने की वजह से इसमें जो फसलें उगाई जाती हैं उनकी सिंचाई बार बार करनी पड़ती है, पानी रुक नहीं पाता, इसलिए सिंचाई की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है। और इस प्रकार इस वाली मृदा में उन फसलों को उगाना चाहिए जिनमें कम से कम पानी की आवश्यकता होती है, ठीक है।
क्योंकि इसमें पानी नहीं रुक पाता और सिंचाई बार बार करनी पड़ती है तो जहाँ पे जिस फसल में पानी कम चाहिए उसको ही इस मिट्टी में लगाना चाहिए। तो बलुई मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ एवं चिकनी मिट्टी मिलाकर इसकी जल धारण क्षमता एवं पौधों के पोषक तत्वों को कायम रखने की क्षमता बढ़ाई जा सकती है। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि किस तरीके से इसकी क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। तो इसमें कार्बनिक पदार्थ और चिकनी मिट्टी मिलाकर इसकी जल धारण क्षमता यानी जल को होल्ड करने की क्षमता को ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है। अब दूसरा क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि ऐसी मृदा में कौन कौन सी फसलों की खेती की जा सकती है, तो ये है अरहर, ज्वार, बाजरा, मटर और चना। ठीक है, आई थिंक क्लियर होगा ये अब, है ना। दूसरा देखते हैं अब, सेकंड टाइप की जो मृदा है वो है आपकी बलुई दोमट मिट्टी। तो बलुई दोमट मिट्टी जो होती है उसमें बालू की मात्रा आपकी है 50 से 80 परसेंट, सिल्ट की मात्रा है 0 से 50 परसेंट और मृत्तिका की मात्रा है 0 से 20 परसेंट तक। ठीक है, अब जो है सिल्ट और मृत्तिका की उपस्थिति के कारण इसमें जल धारण क्षमता जो है वो आ जाती है और ये मिट्टी जो है ये हल्की बंधी भी रहती है। इसमें भी वे सभी फसलें उगाई जा सकती हैं जिनको पानी की कम आवश्यकता हो। बलुई मिट्टी की अपेक्षा इसमें सिंचाई की कम आवश्यकता होती है और फसलों की जो पैदावार है अपेक्षाकृत अधिक होती है। अब देख लेते हैं आगे थर्ड पॉइंट हमारा दोमट मिट्टी। तो दोमट मिट्टी जो है वो कृषि के लिए सर्वोत्तम मिट्टी है, ये ध्यान रखना है भाई आपको। दोमट मिट्टी कृषि के लिए सर्वोत्तम मिट्टी है, सर्वोत्तम होती है। सिल्ट की मात्रा 30 से 50 प्रतिशत, मृत्तिका की मात्रा इसमें 0 से 20 परसेंट तक होती है और इसमें पौधों के लिए आवश्यक तत्व कार्बनिक पदार्थों की जो मात्रा होती है वो पर्याप्त होती है, यानी काफ़ी मात्रा पाई जाती है। फिर है दोमट मिट्टी में हवा और पानी का भी संचार बहुत आराम से होता है, बहुत अच्छे तरीके से होता है, जिस कारण पौधों की जड़ों में वृद्धि भी तेज गति से होती है। इसकी जो पैदावार है, फसलों की पैदावार अधिक से अधिक होती है, यानी ये पौधों की ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इस मृदा में लगभग सभी तरीके की फसलें उगाई जा सकती हैं, क्योंकि इसके जल को धारण करने की जो क्षमता है वो काफ़ी अच्छी है। ठीक है, तो जितनी भी कृषि रिलेटेड जो क्रियाएं हैं, जुताई, गुड़ाई, ये सब क्रियाएं बहुत आसानी से यहाँ पर हो जाती हैं। फोर्थ टाइप है आपका सिल्ट मिट्टी। कौन सा है? सिल्ट मिट्टी। अब ये ध्यान देने वाली बात है, इसे बालू की मात्रा कितनी होती है? बहुत ही कम होती है। ठीक है, सिल्ट मिट्टी है तो सिल्ट की मात्रा अधिक ही होगी, तो सिल्ट की मात्रा सबसे अधिक होती है कितनी? 50 से 70 प्रतिशत। इसे महीन कणों वाली मिट्टी या फिर गाद भी कहते हैं। जल धारण क्षमता की अगर बात करें तो बहुत अधिक होती है और पानी की अधिक मात्रा होने पर मिट्टी में हवा का संचार रुक जाता है। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको।
पानी की मात्रा क्योंकि बहुत अधिक है, इसलिए मिट्टी में हवा का संचार रुक जाता है और सूखने पर इसमें क्रैक्स पड़ जाते हैं, मतलब दरारें पड़ जाती हैं। इसीलिए जुताई करने पर जब खेत है उसमें ढेले बन जाते हैं और कठोर हो जाते हैं वो, जिससे कि सामान्य फसलें नहीं ली जा सकती हैं। इसमें सामान्य फसलें नहीं लगाई जा सकती हैं। मुख्य रूप से इसमें धान या फिर गन्ना की फसलें उगाई जाती हैं और ऐसी मृदा में पौधों की जो जड़ें हैं उनकी वृद्धि काफ़ी अच्छी नहीं रह पाती हैं और इस प्रकार मृदा को कार्बनिक खादों और बालों का प्रयोग करके खेत योग्य बनाया जा सकता है और अच्छी पैदावार ली जा सकती है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है सिल्ट मिट्टी की अच्छी पैदावार के लिए क्या किया जा सकता है, तो इसमें कार्बनिक खाद और बालू का प्रयोग अधिक कर किया जा सकता है, ठीक है। फिफ्थ नंबर पर है यहाँ पर चिकनी मिट्टी। तो चिकनी मिट्टी को हम और क्या बोलते हैं, मृत्तिका या फिर क्ले। इस प्रकार की जो मिट्टी होती है वो सबसे अधिक कठोर होती है, ठीक है, सबसे ज़्यादा कठोर होती है और इसमें मृत्तिका की जो मात्रा होती है वो 30 से 100 प्रतिशत होती है, ये भी ध्यान रखना है आपको। बालू एवं सिल्ट की मात्रा 0 से 50 प्रतिशत होती है। इसके कण कैसे होते हैं, बहुत ही बारीक होते हैं और आकार हमने ऊपर मेंशन किया ही था 0.002 मिलीमीटर, इससे भी कम ही होता है। पानी मिलने पर इसके जो कण हैं फूल कर आपस में चिपक जाते हैं, इसलिए इसको चिकनी मिट्टी कहा जाता है। सूखने पर दरारें पड़ जाती हैं और चिकनी मिट्टी में पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्वों एवं कार्बनिक पदार्थों की जो मात्रा होती है वो अधिक पाई जाती है। ये जो मृदा है अधिक उपजाऊ होती है, ये ध्यान रखना है, लेकिन कठोर होने के कारण इसमें सभी फसलें नहीं उगाई जा सकती, क्योंकि कैसी है, कठोर, तो कुछ स्पेसिफिक फसलें ही इसमें उगाई जा सकती हैं। बैलों का प्रयोग ज़्यादा होता है, यानी पावर ज़्यादा लगती है, क्योंकि इसमें हल चलाने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। इसमें कौन कौन सी फसलें अच्छी होती हैं देखिए ज़रा, धान, गन्ना और कपास, ठीक है, बहुत अच्छी तरीके से खेती हो सकती है। ऐसी मृदा में रंध्रावकाश की जो मात्रा होती है वो भी अधिक होती है, जिसकी वजह से हवा का संचार अच्छा होता है, लेकिन वर्षा होने या फिर सिंचाई के बाद हवा का संचार रुक जाता है, ठीक है, पानी आ जाता है उसमें और हवा का संचार रुक जाता है। बालू की प्रॉपर मात्रा मिलाकर मृदा को भुरभुरी बनाया जा सकता है ताकि ये बहुत ज़्यादा कठोर ना रहे, ठीक है। <clears throat> सेकेंड टाइप हमें देखना है कि कृषि को, कृषि के दृष्टिकोण से अभी तक हमने देखा था कणों के आधार पर उनको डिवाइड किया था और उनका प्रॉपर जो साइज था वो भी हमने बताया कितने कण, कण मतलब कौन सा कण जो है वो कि, किस साइज का है, ठीक है। कृषि के दृष्टिकोण से मृदा का वर्गीकरण अगर हम करें तो कण, रंग, बनावट, जलवायु एवं कृषि आदि के आधार पर हम इसको डिवाइड करते हैं और मृदा का वर्गीकरण हम यहाँ पर ठीक से पढ़ेंगे। तो कृषि के आधार पर मृदा को हम चार वर्गों में डिवाइड करेंगे, ज़्यादा उपजाऊ मृदा, सामान्य, कम और वो मृदा जो अनुपजाऊ है या फिर कृषि के लायक है ही नहीं, अयोग्य है। पहला टाइप देख लेते हैं, ये है आपका अधिक उपजाऊ मृदा, ये जो मृदा है इसमें कौन कौन सी मिट्टी है? काली, काली भूरी या फिर भूरी मिट्टी आती है। कलर के हिसाब से अगर हम देखें तो गांव या बस्ती के चारों तरफ ये वाली पाई जाती है और बहुत ज़्यादा उपजाऊ भी होती है। इसमें कार्बनिक पदार्थ की जो मात्रा होती है वो काफ़ी अधिक होती है। जल और वायु का संचार अच्छा होता है और ऐसी दशाएं बनती हैं जो कि खेती के लिए बहुत बढ़िया रहती हैं और उसकी उर्वरा शक्ति बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसमें सभी फसलें ज़्यादातर सुगमता से उगाई जा सकती हैं। ठीक है, अधिक उपजाऊ है तो सभी फसलें उगाई ही जा सकती हैं। जल निकास जो है वो भी अच्छे से इसमें हो जाता है। दूसरा है सामान्य। सामान्य का मतलब नॉर्मल टाइप की है, बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है, ठीक है, और ख़राब भी नहीं है। बलुई दोमट और सिल्टी दोमट ये जो हैं ये सामान्य उपजाऊ मृदा के टाइप में आती हैं और ये गांव या बस्ती से दूर पाई जाती है, ये ध्यान रखना है। इसमें कार्बनिक पदार्थों और पौधों के लिए आवश्यक तत्वों की मात्रा कुछ कम होती है, इसलिए इसको सामान्य की कैटेगरी में रखा गया है क्योंकि ये मात्रा कुछ कम है। और इस मृदा में उर्वरा शक्ति, जल धारण क्षमता, वायु संचार सामान्य मात्रा में होते हैं। बिल्कुल कार्बनिक खादों और उर्वरकों का प्रयोग करके इसकी पैदावार जो है वो अच्छी की जा सकती है। थर्ड है आपका कम उपजाऊ मृदा। ये जो मृदा है गांव से दूर ढालुओं में या फिर उबड़ खाबड़ जो इलाके होते हैं उनमें पाई जाती है। देखिए, क्योंकि कम उपजाऊ है तो ऑब्वियस सी बात है कम उपजाऊ मृदा में आती है ये। इसमें बलुई, कंकरीली, रेतीली, लाल और पीली मिट्टी शामिल है और इनमें पानी न रुकने के कारण पौधे के लिए कार्बनिक पदार्थ मृदा के नीचे चले जाते हैं। पानी और हवा का संचार भी कम होता है अथवा न के कारण हो न होने के कारण पौधों की जो जड़ है उसमें वृद्धि और विकास अच्छे से नहीं हो पाता है। वायु के संचार की बात करें तो वायु के संचार का समुचित प्रबंध अगर कर सके, खाद और उर्वरक का प्रयोग करके सिंचाई का प्रबंध अच्छे से किया जाए तो इसको अच्छी पैदावार के अंदर लाया जा सकता है। ठीक है, मतलब इसमें खेती फिर की जा सकती है। फोर्थ टाइप है आपका अनुपजाऊ या फिर कृषि के अयोग्य भूमि या फिर मृदा। इसमें उबड़ खाबड़, ऊसर, बंजर और जलमग्न यानी डूबी हुई जल में मृदाएं आती हैं जिसमें फसलें नहीं उगाई जा सकती, मतलब बिल्कुल भी ये ऐसी नहीं होती जो इसमें फसल हम उगा सकें। भू परिष्करण, सिंचाई, खाद एवं उर्वरक का अच्छा प्रबंध एवं भूमि भूमि सुधार का प्रबंध करके कुछ पैदावार ली जा सकती है, मतलब थोड़ा बहुत इसमें कुछ उगाया जा सकता है। ऐसी मृदा में खेती करने से किसानों को लाभ पहुंचता ही नहीं है, तो ये जो मृदाएं हैं ये सिर्फ चारागाह के रूप में प्रयोग की जा सकती हैं। शीशम, बबूल, नीम ये यहाँ पर लगाए जा सकते हैं।
अब हम नेक्स्ट देखते हैं मृदा के गुण। अच्छी जो मृदा होती है उसमें क्या क्या होना चाहिए। पहली बात तो मुलायम एवं भुरभुरी होनी चाहिए। जैविक पदार्थ की मात्रा उसमें क्या कैसी होनी चाहिए, अधिक होनी चाहिए। जल धारण क्षमता ज़्यादा होनी चाहिए उसके अंदर। जल निकास की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। अगर जल निकास नहीं होगा, पानी ठीक से नहीं आएगा बाहर, तो फिर क्या होगा, मिट्टी जो है बेकार हो जाएगी। मृदा समतल हो और बड़े बड़े पौधे उसके आसपास न लगे हों मृदा क्षेत्र के चारों तरफ। पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्वों की मात्रा पर्याप्त एवं संतुलित होनी चाहिए। मृदा में कंकड़ पत्थर न हो, ठीक है। मृदा का जो कलर है वो कैसा होना चाहिए, काला होना चाहिए या फिर भूरा होना चाहिए। और लास्ट है यहाँ पर मृदा एवं फसलों के लिए लाभदायक जीव जंतु एवं सूक्ष्म जीवाणु भी उसके अंदर प्रचुर मात्रा में होने चाहिए। अब देखते हैं मृदा के गुण दोष। तो फर्स्ट टाइप की मृदा जो हमारे पास है वो है लाल मिट्टी। तो लाल मिट्टी के देखते हैं हम गुण दोष क्या है। पहला पॉइंट है, इन मिट्टियों का जो संगठन है वो स्थूल रेत से दोमट तथा कुछ में मृतकीय होता है। दूसरा इसका जो गठन है दोमट, रेतीली दोमट या मृतिका दोमट होता है। इसका जो पीएच मान है वो उदासीन से हल्की अम्लीय होता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसका पीएच मान से रिलेटेड। फिर है मृदा का जो लाल रंग है वो लोहे की वजह से होता है, लोहा ज़्यादा होने की वजह से इसको फेरिक ऑक्साइड कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, बालों की मात्रा अधिक होने के कारण ये हल्की होती है। नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की न्यूनता इसमें होती है। सेकेंड टाइप की अगर हम मिट्टी देखें तो ये होती है आपकी जलोढ़ मिट्टी। ये जो मिट्टी आपकी कृषि उत्पादन में योगदान देने वाली है और इस प्रकार की मृदा के नीचे अभेद्य कठोर परत पाई जाती है। ये जो मृदा है ये नदियों द्वारा जो गाद है उसको बहाकर लाने से बनती है, इसलिए बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ ये मिट्टी होती है। नॉर्थ के मैदानी इलाकों में ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है, क्योंकि जहाँ से ये आती है ना नदियाँ अपने साथ बहुत सारे खनिज पदार्थ लेकर आती हैं, तो फिर जब ये एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं तो ये बहुत ही उपजाऊ मिट्टी बन जाती है। यह मृदा उदासीन स्वभाव की होती है और इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और कार्बनिक पदार्थ की न्यूनता यानी कमी होती है। नेक्स्ट है आपका लेटराइट मृदा। तो ये जो मृदा है ये अति अपक्षालित होती है, ठीक है, न्यूट्रलाइज्ड, और इस मृदा में लोहा, एल्यूमिनियम, फास्फोरस, ह्यूमस प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, बहुत ज़्यादा होता है। इसके अलावा इस मृदा में कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटाश, नाइट्रोजन क्षार न्यूनतम होता है यानी कम होता है। संसजन और सिकुड़न एवं फूलने के गुण इसमें नहीं पाए जाते हैं।
ये जो मृदा है ये सूखने पर बहुत ज़्यादा कठोर हो जाती है। ये मृदा जो है ये आर्द्र उपोष्ण जलवायु में निर्मित होती है। ये मृदा कैसी होती है? अम्लीय होती है। लाल भूरी लाल भूरी लाल पीले रंग की ये मृदा होती है। अब आते हैं काली मिट्टी पर। नेक्स्ट है हमारा टाइप काली मिट्टी। ये गहरे भूरे या फिर काले रंग की होती है। इसमें लोहा, चूना, कैल्शियम, मैग्नीशियम मृत्तिका की प्रचुरता होती है और इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, कार्बनिक पदार्थ की न्यूनता होती है, मतलब कमी होती है। यह जो मृदा है ये स्वभाव में चिपचिपी एवं सुघट्य होती है। फिर है इस मृदा में सिकुड़ने और फूलने का गुण पाया जाता है और सूखने पर इसमें क्रैक्स पड़ जाते हैं, यानी दरारें पड़ जाती है। यह मृदा काली कपासी मृदा एवं रेगुर नाम से, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है बहुत ज़्यादा, आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है स्ट्रेट क्वेश्चन कि रेगुर जो है वो इसको और कौन सी मिट्टी बोलते हैं, तो आपको बता देना है। अब है नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश की प्रमुख मृदाएं कौन कौन सी हैं, तो इन मृदाओं को हम संक्षेप में पढ़ेंगे। पहला है भावर एवं तराई क्षेत्र की मृदाएं। ये मृदाएं मोस्टली कहाँ पर होती है? हिमालयी नदियों के भारी निक्षेपों में जमा हो जाती है। कंकड़ पत्थर बालू की यहाँ पर अधिकता होती है। मृदाएं उथली तथा इनकी जल धारण जो क्षमता होती है वो काफ़ी कम होती है। अब इनमें कौन कौन सी खेती की जा सकती है? गन्ना, धान इन मृदा क्षेत्रों की प्रमुख फसलें हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका मध्य के मैदानी क्षेत्र की मृदाएं। मध्य जो एरिया है, ठीक है, ये जो मृदाएं हैं इसमें क्या है आपका जलोढ़, कछारी या फिर भात मृदाओं के नाम से भी इनको जाना जाता है। ये कांप मिट्टी, कीचड़ एवं बालू से निर्मित है। ये मृदाएं बहुत ही गहरी एवं पूर्ण विकसित होती हैं। इनमें पोटाश और चूने की जो प्रचुरता होती है और फास्फोरस नाइट्रोजन का अभाव रहता है। इन मृदाओं को पुनः दो भागों में बांटा जा सकता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, देखिए आगे, खादर एवं बांगर, इनको तो आपको बिल्कुल भूलना ही नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। खादर डायरेक्ट पूछा जाएगा, खादर कौन सी टाइप की आ, मृदा है, तो ये नवीन जलोढ़ मृदाएं हैं, यानी आप इसको कह सकते हैं कि जलोढ़ मृदा जो नई मृदा है उसको खादर बोलते हैं और हल्के भूरे रंग की होती है, छिद्रयुक्त महीन कणों वाली होती है। दूसरा पूछा जाता है कि कण कैसे होते हैं, तो काफ़ी महीन होते हैं। चूना, पोटाश व मैग्नीशियम पर इसमें पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। दूसरा है आपका बांगर, ठीक है, ये कैसी होती है? ये ओल्ड होती है, यानी पुराने टाइप की जलोढ़ मृदा है। यह परिपक्व होती है, मैच्योर होती है पूरी और ज़्यादा गहरी होती है। उर्वरता कम होने के कारण उर्वरक का प्रयोग अधिक करना पड़ता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इन दोनों में से कौन से वाली जलोढ़ जो है वो कौन सी ज़्यादा बढ़िया रहती है, तो आपको बताना नई वाली यानी खादर, और जिसके कण महीन होते हैं। अब इसमें देखिए नाइट्रोजन फास्फोरस की कमी रहती है और ये मृदाएं लवणीय एवं क्षारीय स्वभाव की भी पाई जाती हैं। कहीं कहीं मरुस्थलीय भूड या फिर काली मृदाएं भी पाई जाती हैं।
अब बात करते हैं दक्षिण की, तो दक्षिण में हम देखते हैं कि दक्षिण के पहाड़ी पठारी क्षेत्र की मृदाएं। साउथ में चलते हैं तो ये मृदा चट्टानों के अपक्षय से निर्मित होती है। बुंदेलखंड क्षेत्र के बहु, आ, में ये बहुतायत में यानी काफ़ी मात्रा में पाई जाती है और ये लाल परवामार राखर या भोंटा प्रकार की होती है। आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। तो ये आपका फर्स्ट टाइप हुआ कंप्लीट। चलते हैं अपने सेकंड टॉपिक पर।